हेलो एवरीवन बच्चों, हमने स्टार्ट किया था revision test paper CA foundation का। तो आरटीपी में देखते हैं कुछ और क्वेश्चन सॉल्व करते हैं रिवीजन टेस्ट पेपर के। ठीक है, तो हमने चार पांच तीन चार क्वेश्चन कर लिए थे, आगे के क्वेश्चन देखते हैं कौन कौन से क्वेश्चन पेंडिंग है, वो क्वेश्चन सॉल्व करते हैं। तो आ गए हम बीआरएस हमने कर लिया था फिफ्थ क्वेश्चन। सिक्स क्वेश्चन देखते हैं इन्वेंट्री, इसमें स्टॉक वगैरह निकालना होगा, क्लोजिंग स्टॉक या ओपनिंग स्टॉक, ये हम कैलकुलेट कर लेंगे। ठीक है, काफी आसान होता है इन्वेंट्री, इसमें कुछ भी प्रॉब्लम नहीं आएगी। देखें, a trader prepare his account on thirty first March. एक ट्रेडर है वो प्रिपेयर करता है ACCOUNTS का थर्टी फर्स्ट मार्च को। Due to some unavoidable reason no stock taking, okay, no stock taking could be possible till fifteen April. इकतीस मार्च को हम फाइनेंशियल स्टेटमेंट बनाते हैं, वहां पे स्टॉक कैलकुलेट करना चाहिए। इकतीस मार्च को नहीं कैलकुलेट कर पाया, बट पंद्रह अप्रैल को इसने कैलकुलेट करा। On which date total cost in goods in his godown come to rupees two lakh fifty thousand. Okay, पंद्रह अप्रैल को गुड्स गुड्स कितने के थे? दो लाख पचास के। पंद्रह दिन बाद का स्टॉक है हमारे पास, कोई बात नहीं, हम पंद्रह दिन पहले का निकाल लेंगे। The following fact are establish between इकतीस मार्च से पंद्रह अप्रैल तक। इकतीस मार्च से पंद्रह अप्रैल तक दो हज़ार बाईस तक कुछ डाटा गिवन है, सेल्स गिवन है, परचेजेस गिवन है, सेल्स रिटर्न गिवन है। ठीक है, फोर्थ एंट्री में लिखा पंद्रह March goods of the sale value पचास हजार वाले सेंड करे थे हमने, कैसे? सेल और रिटर्न, यानी अप्रूवल बेसिस पे। कोई बात नहीं, अप्रूवल पीरियड है फोर वीक का ही रिटर्न, फोर्टी परसेंट तो उसने वा, माल वापस कर दिया। रेस्ट रेस्ट माल क्या है, कस्टमर वाज बिल्ड ऑन सोलह अप्रैल, बाकी माल उसने खरीद लिया सोलह अप्रैल को। इसको सॉल्व करना है। ठीक है, क्वेश्चन को एक बार और ध्यान से देखिए, फॉर्मेट बनाते हैं, सॉल्व करते हैं। चलिए जी देखिए, देखिए पहले कुछ कंसेप्ट को समझिए फिर इसको सॉल्व करते हैं। एक्चुअल में हुआ क्या, थर्टी फर्स्ट मार्च को हमें स्टॉक कैलकुलेट करना चाहिए, thirty first March, right, thirty first March को स्टॉक कैलकुलेट करना चाहिए। तो थर्टी फर्स्ट मार्च को कैलकुलेट नहीं कर पाया, मैंने पंद्रह दिन बाद कैलकुलेशन करी पंद्रह अप्रैल को, राइट। अब यहाँ से यहाँ तक की ट्रांजैक्शन आपके पास गिवन है, तो इसको मैं बोल दूं क्लोजिंग और इसको ओपनिंग बोल दूं तो कोई दिक्कत तो नहीं है, सिंपल सी बात है। इस पंद्रह दिन के लिए this is a closing period, this is opening period, ऐसा बोल सकते हैं। तो यहाँ पर जो स्टॉक निकल के आएगा ओपनिंग पंद्रह दिन का, वही इकतीस मार्च की वैल्यू होगी। तो हम पंद्रह दिन की कैलकुलेशन करेंगे, पंद्रह दिन में कितनी सेल्स हुई है, सेल्स जो भी हुई है उसमें से आप जीपी को माइनस कर दीजिए, क्या आ जाएगा, COGS, cost of goods sold, right, cost of goods sold आ जाएगा। याद हो अगर फॉर्मूला, एक और फॉर्मूला होता था हमारे पास सीओजीएस का, फिर एक फॉर्मूला और क्या होता था बच्चों सीओजीएस का, मैं यहाँ लिख देता हूँ। दो फॉर्मूले होते थे ना सीओजीएस के, कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड के। कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड का हमारे पास फॉर्मूला है सेल्स माइनस जीपी।
Second, opening stock plus purchase minus closing. अभी हम ये निकाल रहे हैं ओपनिंग। ओपनिंग कैसे? 31 मार्च से 15 अप्रैल तक का मैं डाटा कंसीडर करूंगा। 31 मार्च को मानूंगा ओपनिंग, 15 अप्रैल को मान रहा हूं क्लोजिंग। तो यहां से हम इधर की तरफ जा रहे हैं, राइट। तो देखते हैं क्या क्या डाटा। 15 अप्रैल को कितना स्टॉक है हमारे गोडाउन में, 2,50,000। 15 अप्रैल को गोडाउन में स्टॉक कितने का है, 2,50,000। और सेल्स कितनी है हमारे पास, 2,05,000। अब कैलकुलेट कैसे करना है ये देखिए आप। सबसे पहले 15 अप्रैल वाला स्टॉक लिख लीजिए। देखो सबसे पहले मैं स्टॉक लिख रहा हूं, stock on 15 April in the godown, ठीक है। कितने का ये, 15 अप्रैल 2022, 2.5 लाख रुपए का। हमें ये निकालना है तो COGS के इक्वल टू में COGS में क्लोजिंग ऐड हो जाता है और परचेज माइनस हो जाएगा। भाई अगर मुझे ओपनिंग निकालना है तो फॉर्मूला क्या बनेगा, COGS प्लस क्लोजिंग और माइनस परचेज। इसी फॉर्मूले पे काम करूंगा, खत्म बात, आ जाएगा। अब इसमें क्लोजिंग तो लिख लिया हमने, COGS ऐड ऑन कर देंगे। कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड को क्या करेंगे, ऐड करेंगे। कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड कैसे निकलेगा, सेल्स माइनस जीपी। तो पहले हम देखते हैं हमारी सेल्स कितनी है और उस पर ग्रॉस प्रॉफिट कितना है। चलिए जी, सेल्स है 2,05,000 की, जिसमें कैश सेल 50,000 है, कोई फर्क नहीं पड़ता कैश सेल है। 2,05,000 में से 5,000 माइनस कर दीजिए, क्यों, सेल रिटर्न माइनस होगी बस, कैश सेल नहीं हटानी, कैश सेल में भी तो प्रॉफिट होता है, ठीक है। और प्रॉफिट का रेट क्वेश्चन में गिवन होगा, भाई कितने परसेंट प्रॉफिट कमाते हैं ये बात तो क्वेश्चन बताएगा ना जीपी। देखिए जीपी का रेट कहीं ना कहीं क्वेश्चन में गिवन होगा, आगे होगा शायद कहीं, देखते ये रहा, ठीक है। The trader had also receive goods, कुछ गुड्स और भी रिसीव हुए थे 40,000 के in March for sale on consignment basis. Okay, 20% of the goods had been sold by 31 March तक, ठीक है, बाकी बच गया होगा। And another 50% by 15 अप्रैल तक। These sale are not include on the above sale, उस सेल में नहीं है, अगर ऊपर वाली सेल में इंक्लूड होता तो ये सेल सेपरेट करनी पड़ती, ठीक है। प्रॉफिट कितना है उस सेल पे, 20%। ओके, तो चलते हैं पहले सेल्स लिखते हैं यहाँ पर। 2,05,000 में से भाई 2,05,000 थी सेल्स, इधर कर देते हैं ना, सेल्स है 2,05,000, उसमें से 5,000 माइनस करना था तो 2 लाख आ जाएगा। 2 लाख में से जीपी माइनस कर दो, 20% गिवन है तो 40,000। It means cost of good sold कितना आ गया, 1,60,000।
अब सेल्स भी हो गई और सीओजीएस भी हो गया, दो चीजें तो मिल गई हमें। अप्रूवल वाला है वो भी प्लस कर लो भाई, अप्रूवल भी तो आता है, सेल ऑन अप्रूवल। अप्रूवल का कितना है वो चेक करना पड़ेगा एक बार। कॉस्ट ऑफ, जैसे सीओजीएस है कॉस्ट ऑफ गुड्स सोल्ड, तो cost of goods on approval वो भी यहाँ पर ऐड होगा, बिकॉज वो भी तो है कुछ पार्ट, कितना है देखते हैं। अप्रूवल वाला पार्ट कितना है हमारे पास, पचास हजार रुपए के गुड्स हैं बच्चों। कितने के गुड्स हैं? पचास हजार रुपए के, ठीक है। उसने फोर्टी परसेंट तो रिटर्न कर दिए, तो बैलेंस कितना रह गया हमारे पास? बैलेंस रह गया सिक्सटी परसेंट। किसी कस्टमर को आपने गुड्स दिए थे पचास हजार रुपए के, जिसमें से चालीस परसेंट गुड्स कस्टमर ने वापस कर दिए हैं, तो बैलेंस कितना बचा? ठीक है, सिक्सटी परसेंट, तो पचास हजार का सिक्सटी परसेंट कितना होता है? तो पचास हजार का सर सिक्सटी परसेंट होता है थर्टी थाउजेंड। इसमें से भी जीपी माइनस कर दो ट्वेंटी परसेंट, तो इसकी वैल्यू कितनी आ जाएगी भाई? चौबीस हजार। किसी कस्टमर को मैंने पचास हजार का माल दिया अप्रूवल पे, right, cost of goods sold, उसमें से फोर्टी परसेंट माल वापस आ गया, इट मीन सिक्सटी परसेंट सेल हो गई होगी। तो सिक्सटी परसेंट जो सेल हो रहा है उसकी वैल्यू कितनी है? थर्टी थाउजेंड। जीपी माइनस कर दो ट्वेंटी परसेंट, तो वैल्यू कितनी आ गई? चौबीस हजार। सेम वैसे ही सीओजीएस की तरह ये पार्ट बन गया हमारा अलग, ठीक है। अब परचेज चाहिए हमें, परचेज है पच्चीस हजार एक सौ सत्तर रुपए की, नौ हजार नौ सौ पचास रुपए की कैश परचेज है, इससे कोई फर्क नहीं पड़ता, परचेज रिटर्न है नहीं, तो पच्चीस हजार एक सौ सत्तर सीधे सीधे माइनस हो जाएगा। बोला था ना, ये देखो COGS plus closing minus purchase, तो परचेज की वैल्यू माइनस कर दो यहाँ से, लेस, तो परचेज माइनस कर देंगे। परचेज कितना है हमारे पास? पच्चीस हजार एक सौ सत्तर रुपये, ये माइनस हो जाएगा, ठीक है। और दूसरा आइटम क्या था, एक परचेज और थी ना कोई सी नीचे दिया था, द ट्रेडर रिसीव गुड्स चालीस हजार रुपए के on sale of this consignment basis पे सेल करना है, तो ये भी परचेज ही एक तरह से। तो ट्वेंटी परसेंट तो गुड्स हमने बेच दिए, ट्वेंटी परसेंट गुड्स बेच दिए, फिर कितने रह गए भाई? ट्वेंटी परसेंट अगर इसका बेच दिया और फिर लिखा है पचास परसेंट और बेच दिया बाद में, तो थर्टी परसेंट तो फिर भी बचा होगा। चालीस हजार का थर्टी परसेंट करो, चालीस हजार का थर्टी परसेंट कैलकुलेशन कर लेते हैं भाई। चालीस हजार का तीस परसेंट माल अभी भी है परचेज के नाम से बारह हजार रुपये का, ठीक है। फोर्टी थाउजेंड का क्या किया यहाँ पे thirty percent, this is unsold, तो ये दोनों माइनस कर दो।
पच्चीस हज़ार एक सौ सत्तर और बारह हज़ार सैंतीस हज़ार एक सौ सत्तर। ऊपर का टोटल लगा लो, ढाई लाख प्लस एक लाख, सॉरी हाँ ढाई लाख प्लस एक साठ और चौबीस हज़ार, ये हो गया चार लाख चौंतीस हज़ार। चार चौंतीस में से सैंतीस हज़ार एक सौ सत्तर माइनस कर दो तो क्लोजिंग स्टॉक आ जाएगा three lakh ninety six thousand eight thirty stock on thirty first March, ठीक है, टू थाउजेंड ट्वेंटी टू। पंद्रह दिन बाद का स्टॉक था क्लोजिंग स्टॉक, उसमें हमने क्या करा, सीओजीएस ऐड किया, सीओजीएस ऐड ऑन किया, ये both are COGS, cost of goods sold, purchases minus कर दी, ठीक है, परचेजेस माइनस कर दी दोनों की दोनों, तो ये निकल गया हमारा स्टॉक ऑन थर्टी फर्स्ट मार्च। इसको नोट करिए, फिर करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। फिर देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। अब अगले क्वेश्चन में क्या है देखो, इसको नोट कर लेना। अगला क्वेश्चन करते हैं अब। नेक्स्ट है डेप्रीशिएशन से, तो डेप्रीशिएशन देखते हैं। A firm purchase an old machinery, एक फर्म क्या कर रही है, ओल्ड मशीनरी परचेज कर रही है। एक कंपनी है ओल्ड मशीन परचेज कर रही है सैंतीस हजार रुपए की, ठीक है, एक जनवरी दो हजार उन्नीस को, और स्पेंड किया उस पर हमने तीन हजार ऑन इट्स ओवरहॉलिंग, ठीक है। तो तीन हजार at a time of purchase of fix asset, जितने भी खर्चे होते हैं वो एसेट्स में एड ऑन करने होते हैं, एसेट्स में ऐड कर लेने होते हैं। सैंतीस हजार रुपये हमने खर्च करे हैं, तीन हजार रुपये और खर्च करे हैं, मशीन में जोड़ लेंगे। मशीन का खर्चा हो गया चालीस हजार रुपये का, तो चालीस हजार की हमने मशीन खरीदी है। चलो साथ के साथ एंट्री भी डाल देते हैं, कोई बात नहीं, ठीक है। और एक जुलाई दो हज़ार बीस को एक और मशीन खरीदी दस हजार रुपये की, और एक जुलाई दो हज़ार इक्कीस को the machine was purchase on, जो सबसे पहले खरीदी थी दो हज़ार उन्नीस में, उसको हमने बेच भी दिया अट्ठाईस हजार में, और सेम डेट पे एक नई मशीन खरीद ली हमने पच्चीस हजार की, ठीक है, द पच्चीस हजार बाद परचेज, ठीक है। और एक जुलाई दो हज़ार बाईस को, एक जुलाई दो हज़ार बाईस को the machine which was purchase on, जो खरीदी गई थी एक जुलाई दो हज़ार बीस को, उसको भी बेच दिया कितने रुपए में, दो हज़ार में, ठीक है। डेप्रीशिएशन चार्ज करना है टेन परसेंट पर एनम, डेप्रीशिएशन लगाना है ten percent straight line method से, ठीक है। आगे क्या लिखा है पढ़े ध्यान से। The firm change the method, okay change the method का क्वेश्चन आ गया। Change the method and adopted diminishing balance method with effect from first of January 2020 and the rate increase करके कर दिया पंद्रह परसेंट पर एनम। कब से? एक जनवरी दो हज़ार बीस को ही चेंज कर दिया। एक जनवरी दो हज़ार बीस को मेथड क्या कर दिया, चेंज कर दिया, ठीक है। The books are close on thirty first December every year. तो देखिए कैसे बनाते हैं, अकाउंट बनाते हैं इसका डेप्रिसिएशन, ठीक है।
This is question number seven. Seven को सॉल्व कर रहे हैं, मशीनरी अकाउंट। मशीनरी अकाउंट। अभी मशीन हमने सबसे पहले खरीदी 1 जनवरी 2019 को। चलो इधर पहले वर्किंग्स लिख ही लेते हैं, फिर करते हैं इसको। 1 जनवरी 2019 को हमने एक मशीन खरीदी, मशीन 1। कितने की खरीदी है भाई? मशीन 1 है सैंतीस हज़ार प्लस तीन हज़ार, चालीस हज़ार की। मशीन 1 जो हमने परचेज करी है वो कितने की है? चालीस हज़ार की। सेकंड देखते हैं, 1 जुलाई 2020 को एक मशीन और खरीदी दस हज़ार की। 1 जुलाई 2020 को एक मशीन और खरीद ली हमने दस हज़ार रुपये की, ठीक है। ऑन 1 जुलाई 2021 को पहली वाली मशीन बेच दी। 1 जुलाई 2021 को एम वन को हमने सोल्ड कर दिया। एम वन को क्या कर दिया? सोल्ड कर दिया। कितने रुपए में भाई? एम वन सोल्ड कर दिया फोर ट्वेंटी एट थाउजेंड पे और न्यू खरीद ली पच्चीस हज़ार की, ट्वेंटी एट थाउजेंड। सेम डेट पे न्यू खरीद ली हमने मशीनरी थर्ड पच्चीस हज़ार रुपये की। फिर क्या किया, ऑन 1 जुलाई 2022 को, 1 जुलाई 2022 को सेकंड वाली मशीनरी 1 जुलाई 2020 वाली 2000 में बेच दी। 1 जुलाई 2022 को, 1 जुलाई 2022 को जो मशीन 1 जुलाई 2020 को खरीदी थी यानी कि एम टू सोल्ड कर दी 2000 रुपये में। कितने में? 2000 में। ये भी वर्किंग आ गई, ठीक है ना। 1 जुलाई 2022 को 1 जुलाई 2020 वाली मशीन बेच दी 2000 में। डेप्रिसिएशन अभी लगाना है 10% एस एल एम और 2020 से लगाना है 15% डब्ल्यू डी बी, ठीक है। अब देखते हैं बच्चों क्या करना है। सबसे पहले मशीन की एंट्री करो। जो हमने सबसे पहले मशीन खरीदी है टू बैंक, जो सबसे पहले हमने मशीन खरीदी है वो कितने की है? चालीस हजार रुपए की। सैंतीस हजार प्लस तीन हजार, चालीस हजार। अब तो अगली एक सात दो हजार बीस में खरीदनी है, तो ठीक है, पहले साल का डेप्रिसिएशन लगा देते हैं। 31 दिसंबर 2019 का डेप्रिसिएशन कितना आएगा?
फिर डेप्रीशिएशन आएगा इस पे दस परसेंट, मतलब कि चार हजार, और बैलेंस सीडी कितना बचेगा मशीन का, बाई बैलेंस सीडी बचेगा बच्चों छत्तीस हजार रुपये का। बैलेंस सीडी कितना बचेगा, छत्तीस हजार का। टोटल हो गया ये चालीस, और इधर भी टोटल हो जाएगा हमारा चालीस हजार। आप सेकंड ईयर में करते हैं काम, एक जनवरी दो हज़ार बीस से, to balance BD. Opening balance कितना है हमारे पास इस बार, टू बैलेंस बीडी। तो बैलेंस बीडी कितना है बच्चों इस बार, जो पिछले साल का क्लोजिंग था छत्तीस हजार। दो हज़ार बीस में क्या हमने कोई नई मशीन खरीदी, सेकंड वाली ये दस हज़ार की। एक जुलाई दो हज़ार बीस को हमने एक नई मशीन खरीद ली to bank, this is machine number two, दस हजार रुपये की। अब डेप्रिसिएशन लगाना है आपको पंद्रह परसेंट, थर्टी फर्स्ट दिसंबर two thousand twenty twenty से। इस साल जो डेप्रिसिएशन लगेगा वो एस एल एम नहीं लगेगा, डब्ल्यू डी वी लगेगा, और वो भी कितना लगेगा, पंद्रह परसेंट। ठीक है, पंद्रह परसेंट डेप्रिसिएशन लगाना है, तो पंद्रह परसेंट लगाएंगे तो कितना आएगा देखो। अब रिट्रोस्पेक्टिव है या प्रोस्पेक्टिव है चेक करो क्या लिखा हुआ था। Depreciation is a charge ten percent per annum on S L M, the firm charge, uh, change the method और अडॉप्ट कर लिया W D V, effect from first Jan two thousand twenty. यानी अभी चेंज करना है, स्टार्टिंग से चेंज नहीं करना। स्टार्टिंग से चेंज करते हैं तो बोलते हैं रिट्रोस्पेक्टिव, बट करंट ईयर में ही बच्चों चेंज करना है तो इसको बोलेंगे हम प्रोस्पेक्टिव। प्रोस्पेक्टिव है, सिंपल है, फिर तो बिल्कुल सिंपल है। छत्तीस हजार का पंद्रह परसेंट लगा दो मशीनरी वन के ऊपर, छत्तीस हजार पे पंद्रह परसेंट किया तो ये आ गया फिफ्टी फोर हंड्रेड। सेकंड मशीनरी का दस हजार का पंद्रह परसेंट करो, पंद्रह सौ रुपये आ रहा है, बट छह महीने का लगाना है मशीन टू पे, छह महीने का लगाना है तो ये आधा हो जाएगा सात सौ पचास रुपये, तो चौवन सौ और सात सौ पचास ये हो गया छह हजार एक सौ पचास। ठीक है, by balance CD M one M two दोनों सेपरेट लिखेंगे। छत्तीस हजार में से पहले चौवन सौ माइनस कर दो, फिफ्टी फोर हंड्रेड, तीस हजार छह सौ। जो मशीन वन है वो कितने की है, तीस हजार छह सौ की। दस हजार में से सात सौ पचास हटा दो तो ये आ गया नौ हजार दो सौ पचास, नौ हजार दो सौ टोटल होके हो जाएगा ये थर्टी नाइन एट फिफ्टी। ठीक है, थर्टी नाइन एट फिफ्टी इसका टोटल इधर कर देते हैं, thirty nine eight fifty six one five zero, छियालीस हजार रुपये। इधर क्रेडिट साइड टोटल है छियालीस, इधर भी इतना ही है।
डेबिट में भी। तो ये हो गया हमारा दो साल कंप्लीट हो गए, इकतीस मार्च 2020 तक कंप्लीट हो गया। अब चलते हैं 2021 में, फर्स्ट जुलाई, सॉरी फर्स्ट जुलाई लिख दिया मैंने इधर, फर्स्ट जैन होगा ना, फर्स्ट जैन 2021। तो to balance BD, to balance BD, machine one machine two, तीस हजार छह सौ रुपये और नौ हजार दो सौ पचास रुपये, थर्टी नाइन एट फिफ्टी। तो 2021 में क्या करना है भाई, 2021 में देखो ये वाली मशीन बेच देनी है, दिस वन। इस मशीन को क्या करना है, सोल्ड कर दो, बेच दो। एम वन को बेचना है एक जुलाई 2021 को, तो ओके एक जुलाई 2021 को हम सेल की एंट्री करेंगे। पहले सेल की एंट्री इधर लिखेंगे बाई बैंक। एम वन को हमने सोल्ड कर दिया, कितने रुपए में भाई, अट्ठाईस हजार रुपए में। तो जिस दिन बेचोगे उस दिन तक का पहले डेप्रिसिएशन भी लगाना है, भाई डेप्रिसिएशन लगा देंगे, कोई बात नहीं। कब तक का, एक जुलाई तक। तो तीस हजार छह सौ पे डेप्रिसिएशन लगाओ पहले, तो तीस हजार छह सौ का पंद्रह परसेंट ये आ रहा है फोर फाइव नाइन जीरो, ठीक है। एक वर्किंग नोट किया हमने, मशीनरी वन की वैल्यू एक जनवरी 2021 को कितनी है भाई, तीस हजार छः सौ है। डेप्रिसिएशन लगाया पंद्रह परसेंट छः महीने का, तो छः महीने का हो गया double two nine five, double two nine five, double two nine five हो गया तो कितना बचेगा, तीस हज़ार छः सौ माइनस करेंगे तो अट्ठाईस हज़ार तीन सौ पाँच रुपये। अट्ठाईस हज़ार तीन सौ पाँच वाली मशीन अट्ठाईस हज़ार में बेच दी तो लॉस कितने का होगा, तीन सौ पाँच का, ठीक है। तो डेप्रिसिएशन आ गया डबल टू नाइन फाइव, फिर वापस अपनी ओरिजिनल वैल्यू पे बाई लॉस ऑन सेल, इसको हम लिखते हैं प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट। तो प्रॉफिट एंड लॉस हुआ हमारा तीन सौ पाँच रुपये का, ठीक है। लॉस कितना हो गया, तीन सौ पाँच रुपये का लॉस यहाँ पर आप ट्रांसफर करोगे। और सेम डेट पे ही एक जुलाई 2021 को हमने एक नई मशीन भी खरीद ली, to bank, this is machine third, this is machine third, पच्चीस हजार रुपये की। अब 2022 में एक मशीन और बेचनी है, सेकंड वाली, उससे पहले एंट्री कर देते हैं यहाँ पर थर्टी फर्स्ट दिसंबर 2021 को बाई डेप्रिसिएशन। अब डेप्रिसिएशन लगेगा मशीन टू पे और मशीन थ्री पे। डेप्रिसिएशन कितना लगेगा इस बार, देखो एक तो सेकंड मशीन पे लगाना है, इस वाली पे नौ हज़ार दो सौ पचास का लगाओ पंद्रह परसेंट, नौ हज़ार दो सौ पचास का पंद्रह परसेंट यार है one three eight seven point five, तो इसको राउंड ऑफ करके ले लेना one three eight eight. Second machine पे लगाओ पच्चीस हज़ार का पंद्रह परसेंट, सेकंड मशीन कितने की है, पच्चीस हज़ार का पंद्रह परसेंट, ठीक है, छह महीने का अट्ठारह सौ पिचहत्तर रुपये।
अट्ठारह सौ पिचहत्तर रुपये। कितना हो गया ये? अठारह सौ पिचहत्तर और one three double eight, three two six three. ठीक है, ठीक है, आगे का पार्ट देखते हैं क्या है। देखिए अब by balance CD, by balance CD कितना आएगा? बाई बैलेंस सीडी बची हुई मशीन की वैल्यू, तो machinery two and machinery three, right. Machinery two है जी 9250 में से one three double eight minus किया तो ये आ गया seven eight six two. Machinery three पच्चीस हजार में से अट्ठारह सौ पिचहत्तर रुपये माइनस कर दिए तो बच्चों ये आ गई तेईस हजार एक सौ पच्चीस, सेवन एट सिक्स टू। इन दोनों को ऐड करके बन गया ये तीस हजार नौ सौ सत्तासी। टोटल लगा लेते हैं इसका, ठीक है, इसका भी टोटल लगा लेते हैं। चलो जी टोटल करते हैं, अट्ठाईस हज़ार double two nine five three zero five three two six three three zero nine eight seven, चौंसठ हज़ार आठ सौ पचास क्रेडिट साइड, डेबिट भी इतना ही होगा चौंसठ हज़ार आठ सौ पचास। ठीक है, चेक करते हैं, thirty nine eight fifty and twenty five thousand. ठीक है, तो दो हज़ार इक्कीस तक के अकाउंट हमारे बन गई है। अब दो हज़ार बाईस में एम टू को सोल्ड करना है दो हज़ार रुपये में। ठीक है, दो हज़ार बाईस में एम टू को सोल्ड करना है कितने में? दो हज़ार रुपये में। ठीक है, एक जुलाई को तो भाई सोल्ड करते हैं, दो आ, चलते हैं दो हज़ार बाईस में, देखते हैं क्या है। ठीक है, पहले दो हज़ार बाईस की ओपनिंग वैल्यू लिखते हैं यहाँ पर, एक, ठीक है, जनवरी दो हज़ार बाईस to balance BD, machinery two and machinery three, seven eight six two और twenty three one twenty five, total करके आ गया thirty thousand nine eighty seven. दो मशीन है अब हमारे पास, लेकिन एक जुलाई दो हज़ार बाईस को क्या करना है, हमें एक मशीन बेच देनी है बाई बैंक दो हज़ार रुपये में। मशीनरी टू को क्या करना है, दो हज़ार रुपये में बेच देना है। ठीक है, बेच देंगे, कोई दिक्कत नहीं है। बेचने से पहले उस पर लेकिन डेप्रीशिएशन लगाएंगे। भाई जिस दिन मशीन बेचोगे उस दिन तक का डेप्रीशिएशन लगाओगे सेवन एट सिक्स टू पे, तो सेवन एट सिक्स टू पे डेप्रीशिएशन लगाते हैं। जो मशीन टू है उसकी वैल्यू है सेवन एट सिक्स टू। कब है ये वैल्यू? एक जनवरी दो हज़ार बाईस को। पंद्रह परसेंट लगाओ, छः महीने का डेप्रीशिएशन।
तो इसका पंद्रह परसेंट छः महीने का होता है बच्चों फाइव एटी नाइन, तो फाइव नाइन्टी ले लेते हैं इसको, फाइव नाइन्टी पॉइंट में आ रहा है, ठीक है। सेवन एट सिक्स टू में से फाइव नाइन्टी माइनस कर दो, seven two seven two, okay, depreciation लगा फाइव नाइन्टी। तो लॉस कितना आया by PNL, by profit and loss, loss हो गया ना सेल करने पे। सेवन टू सेवन वाली टू थाउजेंड में बेच दी हमने, तो फाइव टू सेवन टू का लॉस। भाई ये मशीन दो हजार रुपये में बेच दी जाए सात हजार रुपये वाली, तो पाँच हजार का लॉस तो होगा ही, तो पाँच हजार दो सौ बहत्तर रुपये का क्या हो गया, हमें लॉस हो गया, ठीक है। बची हुई मशीन पे इकतीस मार्च को डेप्रिसिएशन लगा लेंगे, इकतीस दिसंबर को, सॉरी इकतीस दिसंबर दो हज़ार बाईस फिर से लगाएंगे हम बाई डेप्रिसिएशन, बट अब डेप्रिसिएशन लगेगा सिर्फ नई वाली मशीन पे, ओनली मशीनरी थ्री पे। तो तेईस हज़ार एक सौ पच्चीस, भाई इस वाली मशीन पे डेप्रिसिएशन लगाना है, देख लो तेईस हज़ार एक सौ पच्चीस पे, तो तेईस हज़ार एक सौ पच्चीस का करा मैंने पंद्रह percent, three four six eight point seven five, calculate कर लें तो ये हो जाएगा थ्री फोर सिक्स नाइन, तो बचेगा कितना बाई बैलेंस शीट, यही मशीन बच जाएगी अकेले अब। तो तेईस हज़ार एक सौ पच्चीस में से वैल्यू माइनस कर दो, तेईस हज़ार एक सौ पच्चीस माइनस में थ्री फोर सिक्स नाइन, उन्नीस हज़ार छः सौ छप्पन रुपये, उन्नीस हज़ार छः सौ छप्पन, this is closing balance of machinery. Total करेंगे, इधर भी टोटल करेंगे, thirty thousand nine eighty seven और thirty thousand nine eighty seven. ये लो जी, आप इस क्वेश्चन को प्रॉपर नोट करिए, देन आगे देखेंगे, ठीक है। इसको अच्छे से नोट कर लीजिए पहले, ये हो गया अपना पूरा क्वेश्चन, यहाँ से नोट करिए, साफ सुथरा फुल वर्किंग नोट के, वर्किंग नोट्स के साथ आपको नोट करना है अच्छे से, पूरी की पूरी वर्किंग नोट्स वगैरह सारी बनाने हैं अच्छे से आपको। ये आगे का पार्ट, इसको नोट कर लीजिए, देन करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। चलो इसको नोट कर लो, नेक्स्ट पार्ट में करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, ठीक है। ये पूरा नोट कर लीजिए, नेक्स्ट में करते हैं।